च्यानक्य कहते हैं कि ब्रह्मन करने वाला राजा ब्राम्मन एवं योगी सबके लिए आदर्गे पात्र होते हैं इसके विप्रीद ब्रह्मन करने वाली नारी समाज में रष्ट और दोष्टा मानी जाती है इस संदर्व में विश्टरत वर्णन करते हुए कहते हैं कि क्योंकि राजा का करतब्य है कि वह अपनी प्रजा के दुख दर्द एवं परिशानियों को जाने उसके अधीनास्त अधिकारी प्रजा के प्रती किस प्रकार ब्योहार करते हैं उनकी भलाई के लिए कौन-कौन से पुचित प्रयास कर रहे हैं ये सब जानना राजा के लिए अत्यंत अवश्यक होता है इसलिए प्रजा के साथ सीधे संबाध है तू उसे गुप्त रूप से ब्रह्मन करते रहना चाहिए यदि ब्रामन ब्रह्मन करता रहे तो उसे यज्वानों की कमी नहीं आती इसके साथ साथ समाज में उसका आदर सम्मान भी निरंतर बढ़ता जाता है साधू संतों एबं योगियों का ब्रहमन उनके ज्यान और विवेक को जन जन तक पहुचाने का माध्यम बनता है इससे संसार के पिछड़े और अग्यानी मनोश भी उनके ज्यान योक्त वानी का स्रवन कर सनमार्गी की ओर अग्रसर होते ही लेकिन नारी के लिए अनावश्यक ब्रहमन नरक की ओर ले जाने वाला होता है दीन हीन एवं सादन रहत नारी गलत संगती में पढ़कर अपना चरेत्र और सम्मान दोनों गवा बैठती है इसलिए इस्त्रियों को अनावश्यक ब्रहमन की प्रवत्ती से दूर रहना चाहिए